वर्तमान में nagpur शहर में उनचालीस हजार पाँच सौ सत्रह सक्रिय मरीज है। कोविड की पहली लहर में सतरंजीपुरा और गांधीबाग जोन में इसका सर्वाधिक प्रकोप दिखा था, लेकिन दूसरी लहर में यहां कम संख्या में मरीज मिल रहे हैं। वर्तमान में शहर में 175 हॉटस्पॉट मिले हैं। इस वजह से संबंधित इलाकों को प्रतिबंधित करने की प्रक्रिया मनपा ने शुरू कर दी है।
मनपा की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार इस बार शुरू के चार जोन अर्थात लक्ष्मीनगर, धरमपेठ, हनुमान नगर और धंतोली जोन में सर्वाधिक प्रतिबंधित क्षेत्र है। इन चारों जोन में ही करीब 100 प्रतिबंधित क्षेत्र है। नेहरू नगर जोन में वर्तमान में सबसे कम आठ प्रतिबंधित क्षेत्र है, लेकिन पिछले कुछ दिनों से यहाँ की हालत भी खराब होने लगी है। इस वजह से लोगों को सतर्कता बरतनी होगी। गांधी बाग में 11, सतरंजीपुरा जोन में 12 हॉटस्पॉट है, जिन्हें सील कर दिया गया है। शुक्रवार को शहर में तीन हजार सात सौ उनासी पॉजिटिव मिले हैं और सदस्य की मौत हुई है। इनमें सतरंजीपुरा जोन में 101 पॉजिटिव मिले, लेकिन यहाँ तीन संक्रमितों ने दम तोड़ दिया। वहीं हनुमान नगर जोन में सर्वाधिक छह सौ सैंतालीस पॉजिटिव मिले और पाँच की मौत हुई है। धंतोली, नेहरू नगर और आसी नगर जोन में छह छह मौतें हुई, जो कि सर्वाधिक है। लक्ष्मी नगर में शुक्रवार को 628 पॉजिटिव, तीन मौत। धरमपेठ जोन में 375 पॉजिटिव और तीन की मौत हुई। वहीं धंतोली जोन में 355 पॉजिटिव, नेहरू नगर जोन में 571 पॉजिटिव, गांधीबाग जोन में एक सौ छियासी पॉजिटिव और दो मौतें हुई है। लकड़गंज जोन में दो सौ अट्ठासी पॉजिटिव और एक मौत हुई है। वहीं आसीनगर जोन में दो सौ तिरानवे पॉजिटिव मिले हैं। मंगलवारी जोन में 335 पॉजिटिव और दो की मौत दर्ज की गई है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।